Welcome to shubham tech. आज इस वीडियो में आपको लाइव दिखाऊंगा कि यूपी कॉप ऐप की मदद से आप किस तरीके से charactercertificate के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से यूपी कॉप ऐप डाउनलोड करने, कर लेनी है, जो कि मैंने पहले से ही डाउनलोड कर रखी है। ऐप जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे तो आपको ऐप में सबसे पहले लॉगिन करना होगा। लॉगिन मैंने कर रखा है पहले से ही, तो आप लॉगिन कर लीजिएगा। अगर आपका अकाउंट नहीं बना है तो आपको साइन अप करना होगा। फिर हमें फोर्थ ऑप्शन सर्विस में आना होगा। जैसे ही हम सर्विस में आएंगे तो देखिए हमें ऑप्शन मिल जाएगा charactercertificate, paid service fifty rupees, character service की charactercertificate बनाने के फिफ्टी रुपीज़ लगेंगे। हम इसे सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे ही हम इसे सेलेक्ट करेंगे तो ऊपर ऑप्शन आएगा जनरल और कॉन्ट्रैक्टर, तो हमें जनरल सेलेक्ट कर, करके रखना है। फिर ऑप्शन आएगा कि आप अपने लिए बना रहे हैं या और किसी के लिए बना रहे हैं, तो आप अपने लिए बना रहे हैं तो सेल्फ पर क्लिक करिएगा, और किसी के लिए बना रहे हैं तो ऑन समवन बिहाफ पर क्लिक करिएगा। Then आपको उसका नाम डालना है जिसका आप charactercertificate बनाना चाहते हैं, तो जल्दी से मैं नाम डाल देता हूँ। Then आपको उसका मोबाइल नंबर डालना है। Then आपको ईमेल आईडी डालनी है। हालांकि ईमेल आईडी डालना मैंडेटरी नहीं है, अगर आप पर ईमेल आईडी है तो डाल सकते हैं, वरना कोई बात नहीं है। Then पिता का नाम डालना है। इसके बाद आपको एज डालनी है। Then gender select करना है। Then आपको प्रेजेंट एड्रेस है वो लिखना है। इसके बाद आपको ड्यूरेशन ऑफ स्टे सेलेक्ट करनी है कि कितने टाइम से उस एड्रेस पर आप रह रहे हैं। Then आपको यहाँ सेलेक्ट करना है permanent address is same as present address, तो आप इसे सेलेक्ट कर लीजिएगा अगर आपका permanent and present address same हो। Then यहाँ नो ही सेलेक्ट कर देना। Then आपको अपना फ़ोटो अपलोड करना है और इस पर क्लिक करके सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे then आपको फिफ्टी रुपीज़ का पेमेंट करना होगा। ये आप सबमिट करेंगे आपको एक रेफरेंस नंबर मिल जाएगा और लिख कर आएगा प्रोसीड फॉर पेमेंट, आपको इस पर क्लिक कर देना है। Then आपके सामने ये वेबसाइट आ जाएगी, आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप पेमेंट कर देंगे ये पेज आपके सामने आएगा। Then आप चाहें तो रिसिप्ट डाउनलोड करके रख सकते हैं।
सक्सेसफुली charactercertificate के लिए आवेदन हो चुका है। अगर आप अपनी एप्लीकेशन का स्टेटस देखना चाहते हैं तो सेम ऐप से आप स्टेटस देख सकते हैं, सर्च और एप्लीकेशन स्टेटस में जाके। देन आपको टाइप ऑफ सर्विस सेलेक्ट करनी है, charactercertificate, then year, then search पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप सर्च पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर स्टेटस लिख के आएगा, तो आप इस पर क्लिक करिएगा। तो देखिए जो अभी मेरा charactercertificate है वो अभी पेंडिंग है। जैसे ही वो इश्यू हो जाएगा तो ये ग्रीन ग्रीन बन के आ जाएगा। इस तरीके से आशा करता हूं कि आप समझ गए होंगे कि किस तरीके से आप charactercertificate अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लाता रहता हूं, तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए, जिससे क्या कि नेक्स्ट टाइम मैं आपके लिए वीडियो लाऊंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। जय हिंद, जय भारत।